हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल HS Banker के ऊपर। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। अगर आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन है, आप चाहते हो मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊँ, तो आप वो क्वेश्चन मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के टाइप करके भेज सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको क्या पूरे का पूरा वैसे का वैसा टाइप करके भेजना है जैसा कि बुक में अवेलेबल है। तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना के एक या दो दिन में वीडियो अपलोड कर दूंगा। आप मेरे चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हो या फिर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सीधा ही मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ेंगे। क्वेश्चन है the length and width of a rectangular plot is are in the ratio of nine ratio seven. If the cost of fencing the plot 27.75 per metre is 3552, what is the area of the plot in square metres. तो यहाँ पे हमें इस प्लॉट का एरिया पता करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रखा है। इस प्लॉट का एरिया हमें पता करना है। एरिया पता करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, लेंथ और विड्थ चाहिए होता है। लेंथ और विड्थ का इन्होंने यहाँ पे रेशो दे रखा है। अगर हमें ये लेंथ और विड्थ पता चल जाए इसका, तो हम इसका एरिया पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लेंथ विड्थ पता करेंगे। लेंथ विड्थ हमें कहाँ से पता चलेगी दोस्तों, इन्होंने ये जो दे रखा है कॉस्ट दे रखा है फेंसिंग का कि कितना सताईस रुपये पचहत्तर पैसे पर मीटर के हिसाब से कॉस्ट है, और जो टोटल कॉस्ट आ गई वो कितनी आ गई, पैंतीस सौ बावन। तो ये जो फेंसिंग है दोस्तों कहाँ पे हुई है, इस प्लॉट के सराउंडिंग में हुई है चारों ओर, मतलब इसके पैरीमीटर के ऊपर हुई है। ठीक है, तो अगर ये जो अमाउंट दे रखी है और पर मीटर के हिसाब से रेट दे रखा, तो टोटल अमाउंट को हम पर मीटर के हिसाब से रेट के डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास टोटल लेंथ आ जाएगी कि इतने लेंथ इतने मीटर टोटल फेंसिंग हुई है, तो वो फेंसिंग क्या होगी, हमारा पेरीमीटर होगा। तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा, पैंतीस सौ बावन ओवर सताईस पॉइंट पचहत्तर इज इक्वल टू एक सौ अट्ठाईस आ जाता है। तो पेरीमीटर एक सौ अट्ठाईस आ गया। इन्होंने हमारे पास लेंथ और विड्थ का रेशो दे रखा है, तो हम मान लेते हैं जो हमारी लेंथ है वो सेवन एक्स है और जो विड्थ है नाइन एक्स है, क्योंकि रेशो में दे रखा है तो रेशो को हम यहाँ पे एक्स एक्स लगा लेते हैं और इनकी लेंथ और विड्थ लिख देते हैं। ठीक है, अभी हमारे पास पेरीमीटर आ गया एक सौ अट्ठाईस, तो पेरीमीटर का क्या फार्मूला होता है, टू ब्रैकेट में length plus width is equal to एक सौ अट्ठाईस। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमारे पास कट कटा के फोर आ जाती है। एक्स की वैल्यू फोर आ गई और हमारी लेंथ है नाइन एक्स, तो एक्स की जगह फोर डालोगे तो नौ चौका छत्तीस, तो लेंथ होगी छत्तीस और विड्थ होगी अट्ठाईस, और टोटल एरिया कितना हो गया, एरिया होता है लेंथ इंटू विड्थ एक हज़ार अट्ठाईस। उम्मीद है दोस्तों समझ आ गया होगा आपको। सिंपल था वीडियो, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।